राधे राधे मेरे प्यारे भाईयों बेहनों माताओं वाबंधों संसकार की बाते चैनल में आपका स्वागत है बंधों आज आश्रिन मास के शर्द पुर्निमा के दिन में आपको श्रवन करवाने जा रही हूँ पुर्निमा की कथा को सुनते हैं उनके सभी मनोरत शिक्र अतिशिक्र पूरे हो जाते हैं जिस मुरुष्य की जो भी कामना हो वह उसकी शिक्र पूरी होती है जो पुर्निमा के दिन पुर्निमा की कथा को सुनते हैं बंधों पूरन विश्वास के साथ ही कथा का श्ट्रवन करें ताकि भगवान आपकी मनो कामना शिक्र पूरी कर सकें बंधों यदि आपने यूटीब चैनल संसकार की बाते अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आपको हमारी आने वाली सभी वीडियोस की जानकारी सबसे पहले हो सके बोलो शिवशंकर भोले नाद कीजे मा पारवती कीजे बंधों कथा का श्रवन करने के बाद कमेंट बोक्स में राधे राधे लिखना मत भूलिए ताकि आपको कथा श्रवन का पूरण फल प्राप्थ हो किसी नगर में चंद्रहास नाम का एक राजा था उसकी पत्नी का नाम कृतिका था और वही नगर में एक ब्रहामन और ब्रहामने रहते थे उनके यहां धन धन्य की कोई कमी नहीं थी पर उनके कोई संतान नहीं थी इस वज़े से वे बहुत दुखी थे एक समय एक तपस्वी उस नगरी में आया वहे तपस्वी उस प्रहमन के घर को छोड़ कर सभी घरों से लेकर भोजन करता पर वहे रूप पती से भिक्षा नहीं लेता था एक दिन जब तपस्वी ने किसी अन्य घर से भिक्षा ली और गंगा के किनारे जाकर टेम पुर्वक खाने लगा तब धनेश्वर ने तपस्वी के सभी कारें को करते देखा और अपने भिक्षा के अनादर को देखकर धनेश्वर तपस्वी से जाकर बोले आप सभी घरों की भिख्षा लेते हैं पर मेरे घर से भिख्षा क्यों नहीं लेते तब तपस्वी ने कहा जो निसंतान हो उसके घर की भिख्षा बड़ी पाप दाईनी मानी जाती है पतितों का अन खाने से मनुष्य आप भी पतित हो जाता है क्योंकि तुम निसंतान हो इसलिए मैं तुमारे घर की भिख्षा नहीं ले सकता धनेश्वा ने तपस्वी के पैर पकड़ लिये और बोला मुझे आप पुत्र प्राप्ति का उपाये बताईए मेरे इस दुख को खतम करें आप मेरे दुख को खतम करने में समर्थ हैं तब उसके द्वारा प्रात्ना करने पर तपस्वी कहने लगा तुम चंडी की अराधना करो और आकर उसने ब्राहमनी को सारी बात बताई और खुद चंडी की तपस्या करने के लिए वन में चला गया उसने चंडी की उपासना की उपवास किया और 16 दिन उसे चंडी ने दर्शन दिया और कहा कि तुम्हारे पुत्र होगा पर वह स जाप्त करेगा जितने तुम्हारी समर्था हो उतने घी के दीपक बना कर शिवलिंग के सामने जगाना पर ऐसा 32 पुर्णिमा को ही करना प्रातह काल होने पर इस थान पर तुम्हें एक आम का पेड दिखाई देगा पेड पर चड़कर एक आम तोड़ना और घर ले जाकर पत् पत्नी को सारी बात बताई शिनान करके पत्नी को खिलाना प्रातह काल होने पर इस थान पर तुम्हें एक आम का पेड दिखाई देगा पेड पर चड़कर एक आम तोड़ना और घर ले जाकर पत्नी को सारी बात बताना और शिनान करके पत्नी को खिलाना उसके संतान होगी जब वह स्वेरे उठा उसने वहाँ एक आम की पेड़ को देखा और आम लगा देखा पर वह आम तोड़ ना पाया क्योंकि आम बहुत उंचे लगा था पर गनेश्ची से प्रात्ना करने लगा कि हे गनेश्ची मेरा कार्य सिद करें और मैं अपना मनोरत पूरन कर सकूँ गनेश्ची की कृपा से धनेश्वर पेड़ पर चड़ गया और उस फल को देखा उसे महसूस हुआ कि ये तो वही वर्दान वाला फल है और उसने तोड़ा और पेड़ से नीचे उतर आया और फिर घर जाकर उसने अपनी पत्नी को दिया नवे महीने उसके पुत्र पैदा हुआ और पुत्र बहुत ही सुन्दर और सुशील था उसकी माता पिता ने 32 पुर्णमाशी का व्रत करना शुरू कर दिया 16 वर्ष लगते ही माता पिता को चिंदा होने लगी कि कहीं 16 वर्ष होने पर बेटे की मृत्यू तो नहीं हो जाएगी इसलिए उन्होंने अपने मन में विचार किया कि ये घटना अगर उनके सामने घटित हुई तो क्या होगा उन्होंने उस बच्चे के मामा को बुलवाया और कहा कि हमारी इच्छा है कि देवी दास को तुम एक वर्ष के लिए काशी में ले जाकर विद्या ग्रहन करवाओ उसे अकेला बिल्कुल नहीं छोड़ना तुम सदा उसके साथ रहना और इस तरहें से उन्होंने अपने बेटे को एक वर्ष के लिए काशी भेज दिया किन्तु यह बात मामा को नहीं बताई धनेश्वार ने अपने पुत्र की मंगल कामना के लिए भगवती की आरादना शुरू कर दी और फिर 32 पुर्णिमा का वरत पूरा कर लिया कुछ दिनों के बाद मामा भांजा किसी गाम में ठहरे हुए थे जिस धरम शाला में वे ठहरे हुए थे वहाँ एक बाराथ ठहरी हुई थी लगन के समय वर्ष को कोई रोख हो गया वर्ष के पिता ने कुटूम्बियों के साथ विचार विमर्ष किया कि वह देविदास को वर्ष के रूप में ले जाते हैं और बाद में विवहा के अन्यकाम अपने पुत्र के साथ करवा देंगे वर्ष का पिता देविदास के पास गया और बोला तुम थोड़ी देर के लिए अपने भांजे को हमें दे दो ता कि लगन का काम सुचारू रूप से हो सके उसके मामा बोले वर्ष को जो मिले वो हमें देना मेरा भांजा वर्ष बन जाएगा और वे मान गए और देविदास को वर्ष बनने के लिए भेज दिया विवहा कारे विधी पुर्वक संपन हो गया पत्नी के साथ भोजन नाक किया और पत्नी ने दिखा कि उसकी पती की आँखों में आसूं है वेह बोली आप उदास क्यूं है लड़के ने सारी बात बताई उस कन्या ने कहा ऐसा कैसे हो सकता है अगनी के सामने में ने आपको पती बनाया है देवी दास ने कहा ऐसा मत कहिए मेरी आयू बहुत छोटी है मेरी मृत्यू के बात तुम्हारा क्या होगा पत्नी बोली जो होगा सो देखा जाएगा दोनोंने साथ में भोजन किया और सो गई देवी दास ने जाने से पहले अपनी पतनी को तीन नगो से जड़ी अंगूठी दी और एक रुमाल दिया और कहा कि इसे मेरा संकेश समझ कर स्थिर्चित हो जाओ मेरा जनम मरन जानने के लिए एक पुश्प वाटिका लगाओ और वहाँ नव मलिका लगाओ और उसे जल से सिंचित करती रहो जिस दिन ये सूख जाएं समय लेना मेरे प्रानों का अंत हो गया अर्थात मेरे प्रान निकल गए जब ये फिर से हरे भरे हो जाएं तो समय लेना मैं जिवित हो गया हूँ और इसे मेरा संकेश समय ना प्राते काल होते ही विवहा कारे संपन हुए तो कन्या ने अपने पिता से कहा यह मेरा पती नहीं है मेरा पती वही है जिसका रात्री में मेरे साथ विवहा हुआ था यदि यह मेरा पती है तो मुझे बताए कि रात्री में हमारी क्या बाते हुई थी इस ने मुझे क्या दिया ये बाते सुनकर वर कहता मैं कुछ नहीं जानता वह लज्जित होकर वहां से चला गया और बारात भी वापिस लोट गई मामा भांजा काशी विद्या अध्यान के लिए चले गए और एक दिन काल से प्रेरित होकर एक सर्प देवी दास को काटने के लिए वहां पहुचा जहर की ज्वाला से सारे स्थान जहरीला हो गया पुर्निमा व्रत की कृपा से साप उसे काट ना पाया काल वहां आया उसके श्रीर से उसके प्रानों को निकालने की कोशिश करने लगा और वह मुच्छित हो गया भगवान श्रीव पार्वती वी वहां आये उसे मुच्छित दशा में देकर माता पार्वती ने श्रीव जी से कहा इसकी माता ने 32 पुर्निमा का व्रत किया था इसे प्रान दें भक्त वसल भगवान ने उसे प्रान दान दिये व्रत के प्रभाव से काल को भी पीछे हटना पड़ा उसकी इस्त्री उसकी पत्तिक्षा करती थी उसने देखा कि पुश्वाटिका में कुछ भी ना रहा और साथ ही देखा कि सब हरा भरा हो गया ऐसा देख कर मैं बहुत हर्शित हुई और अपने पिता से बोली पिता जी मेरे पती ठीक है उन्हें ढूंडिये उधर मामा भांजा भी सोल्वा वर्ष पूरा होने पर काशी से वापिस चल पड़े और कन्या के घर पहुँच गए कन्या ने अपने वर को पहचान लिया धनेश्वर बत्तिस पुर्णिमाओं के वरत करने से पुत्रवान हो गया और जो भी इस्तरी इस वरत को करती हैं वे कभी विद्वा नहीं होती वरत पुत्र पोत्रों को देने वाला और सभी मनवकामनाओं को पूरन करने वाला है भगवान शिव की कृपा से बत्तिस वरत करने वालों की हर इच्छा पूरी हो जाती है बोलो शिवशंकर भोले नात की चे राधे राधे चे श्री क्रिशना बंधू यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें आश्यर भी जरूर करें धन्यवाद